तो अगर आपने रिसेंटली iQOO Neo 9 Pro खरीदा है, आप लेने का प्लान कर रहे हो, इस वीडियो में इसकी पूरी camera settings आपको बताने वाला हूँ। जब आप कैमरा ऐप ओपन करोगे तो क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं, क्या ऑप्शंस हैं और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स जो शायद इसमें हिडन हो आपको ना बताऊँ। तो एक्सप्लोर करते हैं, आगे वीडियो में चलते हैं एंड let's see इस फ़ोन में आपको क्या-क्या ऑप्शंस कैमरा में मिलती हैं।
तो अब जैसे ही कैमरा ऐप ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको इंटरफेस दिखने वाला है। अब बहुत सिंपल सा इंटरफेस है because इसमें दो कैमरास हैं, अल्ट्रा वाइड और प्राइमरी कैमरा। तो अगर मैं एंगल ऑफ व्यू की बात करूं, पहली ऑप्शन है 0.6x, जहां इस तरीके से आप अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा को यूज़ कर सकते हो। उसके बाद 1x है जो हमारा प्राइमरी सेंसर है। 2x का भी ऑप्शन मिलता है, बेसिकली डिजिटल जूम हो रहा है जो प्राइमरी सेंसर को ही क्रॉप करके आपको एक ही ऑप्शन मिल जाती है। अब 1x में मैं चले आता हूँ बाय डिफ़ॉल्ट। फ्लैश का आइकन है, यहाँ से आप फ्लैश ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। ऑलवेज ऑन का भी ऑप्शन है, ये चीज़ मुझे बढ़िया लगी, तो हमेशा ही इस तरीके से फ्लैश ऑन भी आप रख सकते हो, जो काफ़ी यूनिक फीचर है। फ्लैश में जो मोस्टली फ़ोन्स में ये चीज़ नहीं होती। अब यहाँ पे आपको ये एक आइकन दिखेगा, यहाँ पे तीन ऑप्शन हैं। विविड, अब विविड में आप देखो, एक बार एक सेम ही सिचुएशन का मैं फ़ोटो लेता हूँ विविड में, ठीक है। उसके बाद एक टेक्सचर्ड का ऑप्शन है, यहाँ फ़ोटो लेते हैं, और अब नेचुरल जो है वहाँ फ़ोटो लेते हैं। फ़र्क क्या है, विविड में कलर्स थोड़े ज़्यादा थोड़े सैचुरेटेड हो जाएंगे, टेक्सचर्ड में थोड़ा टेक्सचर एनहांस हो जाएगा, और नेचुरल में अगर आप नेचुरल फ़ोटो लेना पसंद करते हो तो आपके हिसाब से लुक एंड फील को आप जज कर सकते हो, उस बेसिस पे आप अपने मोड पे यूज़ कर सकते हो।
यहाँ पे ऊपर एक सेटिंग्स का ऑप्शन है, यहाँ अगर मैं जाता हूँ सबसे पहले एस्पेक्ट रेशियोज हैं, वन इस टू वन है, four is to three, sixteen is to nine और फुल। मैं हमेशा की तरह सजेस्ट करूंगा फोर इस टू थ्री पे यूज़ करना, because वो आपके पूरे सेंसर को रीड करके फ़ोटो देता है। अगर आप one is to one, sixteen is to nine या फुल में जाते हो, वो फोटो को क्रॉप कर देता है। एग्जाम्पल दिखाता हूँ, अभी हम फोर इस टू थ्री में हैं, ठीक है। अभी आप देखो ये पूरा मेरा ये जो फ़ोन है ये पूरा दिख रहा है, ठीक है। अब अगर मैं सिक्सटीन इस टू नाइन में चले जाऊँगा तो नीचे और ऊपर से फोटो को क्रॉप कर दिया है। क्यों? Because हमने एस्पेक्ट रेशियो चेंज कर दिया। तो हमेशा फोर इस टू थ्री में यूज़ करना। टाइमर का ऑप्शन है off three second, five second, ten second. तो अगर आपको ऐसी फोटो लेनी है, कभी ऐसी ट्राइपॉड पे फ़ोन रख दिया और आप एक डिस्टेंस पे जाके खुद किया ग्रुप शॉट ले रहे हो, तो आप टाइमर के साथ ले सकते हो। देन यहाँ पे ग्रिड लाइन का ऑप्शन है। अब ग्रिड लाइन एक ऐसी सेटिंग है जो मैं फ़ोन में लाइक जब भी कोई नया फ़ोन आता है ग्रिड लाइन सबसे पहले इनेबल होती है। क्यों? बिकॉज उससे आपको आइडिया लग जाता है एक तो कंपोजिशन का, दूसरी चीज़ कि आपकी जो लाइंस हैं फ्रेम में वो आप स्ट्रेट कर सको। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे, ये देखो ये जो राइट वाली लाइन है इसको मैं दीवार से अलाइन कर सकता हूँ टू मेक श्योर कि मेरी दीवार एकदम स्ट्रेट है, ताकि मुझे एडिटिंग में उसको क्रॉप ना करना पड़े। तो ये फ़ायदा होता है ग्रिड लाइन्स का। उसके बाद वापस मैं अगर सेटिंग्स में जाऊँ, लेवल का ऑप्शन है। अब लेवल क्या करेगा, ये देखो बीच में किसने लाइन दे दी है, इस तरीके से अगर मैं लेफ्ट राइट जाऊँगा ना वो मुझे दिखा देगा, और जैसी स्ट्रेट लेवल होगा मतलब येलो लाइन दिख जाएगी। तो इससे आपको एक आइडिया लग जाता है कि अगेन आपका जो फ़ोन है वो एकदम लेवल एकदम स्ट्रेट है। उसके बाद जो नेक्स्ट सेटिंग है वो है शेक रिमाइंडर। अब शेक रिमाइंडर में क्या होगा, जब भी फ़ोन थोड़ा शेक हो रहा होगा वो आपको एक इंडिकेशन दे देगा।
इसको अभी के लिए ऑफ कर देते हैं। इफेक्ट्स मास्टर, अब इफेक्ट्स मास्टर बहुत सही फीचर है। ये देखो लेफ्ट एंड राइट में आपको जीरो और लाइंस दिख रही होंगी। तो लेफ्ट वाले को अगर मान लेते हैं मैं यहाँ पे फोकस करता हूँ, अब मैं अगर नीचे या ऊपर इस तरीके से टच करके स्वाइप करूंगा ना, यहाँ पे आप अपने एक्सपोजर को, लाइक अगर फोटो को डार्क करना है माइनस में लेके चले जाओ, ब्राइट करना है तो प्लस में लेके चले जाओ। तो इस हिसाब से आप बिना प्रो मोड में जाए ही अपना एक्सपोजर एडजस्ट कर सकते हो। उसके बाद ऊपर वाली लाइन को इस तरीके से लेफ्ट एंड राइट अगर हम एडजस्ट करते हैं तो ये देखो कलर्स की जो सैचुरेशन है वो आप लेफ्ट करके ब्लैक एंड वाइट भी बना सकते हो, फिर राइट को जितना लेके जाओगे प्लस में आप उतनी सैचुरेशन बढ़ा भी सकते हो। तो ये भी एक काफ़ी सही फीचर है जिसको यूज़ करके आप कलर्स और एक्सपोजर को एक नॉर्मल फोटो मोड से ही चेंज कर सकते हो। अब इसके लिए आपको effects master on and off करना पड़ेगा। फिर वाटर मार्क है, मोशन ऑटो फोकस है। ऑटो फोकस में क्या करेगा, जो आप जहां भी आप ये फोकस डिटेक्ट करता है उस पर वो ऑटो फोकस लॉक कर लेगा। H D R on and off का ऑप्शन है, ये चीज़ बढ़िया है। कई फोन्स में अभी भी क्या होता है कि आपको एच डी आर या तो ऑटो का ऑप्शन मिलता है या ऑफ का मिलता है, ऑन का ऑप्शन रहता ही नहीं है। तो इसमें वो चीज़ सही मिल गई है। तो ये तो हो गया फोटो मोड। अब हम नेक्स्ट चलते हैं वीडियो मोड पे। अब वीडियो मोड में अब आप देखोगे अल्ट्रा वाइड का अभी ऑप्शन नहीं आ रहा। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि हम फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे हैं। अगर मैं फोर के थर्टी पे जाता हूँ तो भी अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन नहीं है। अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन कब आएगा? जब हम टेन एटी पी पे जाएंगे। अब देखो यहाँ पे मैं अल्ट्रा वाइड में वीडियो शूट कर सकता हूँ और टेन एटी पी सिक्सटी पे भी अगर मैं जाता हूँ, ten eighty P sixty F P S पे अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो अगर आपको अल्ट्रा वाइड पे शूट करना है, आपके लिए बेस्ट सेटिंग्स हैं ten eighty P thirty F P S, यहाँ पे आप अल्ट्रा वाइड में जाके शूट कर सकते हो। अगर आपको फोर के में शूट करना है, four K up to sixty F P S है which is good, four K sixty तक आप शूट कर सकते हो। वन एक्स का भी ऑप्शन है, इवन टू एक्स पे भी जाके आप four K sixty F P S पे वीडियो शूट कर सकते हो। तो ये आपको ऑप्शंस वीडियो में मिल जाते हैं। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, एट के का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखेगा। अब एट के थर्टी एफ पी एस पे भी आप वीडियो ले सकते हो, वन एक्स पे, इवन टू एक्स पे। इस बजट में आई थिंक मेरे हिसाब से ऐसा कोई फ़ोन है नहीं, होगा इक्का दुक्का शायद, तो मैं ये नहीं बोल सकता this is the only phone, but इसमें आपको एट के वीडियो का ऑप्शन भी मिलता है। वन एक्स पे और टू एक्स पे आप वीडियो शूट कर सकते हो। तो एक काम करते हैं, इसी फ्रेम का एक बार मैं छोटा सा वीडियो ले लेता हूँ एट के, सो that आपको आइडिया लग सके कि एट के का वीडियो क्वालिटी कैसा आ रहा है। तो ये एक जस्ट डेमोन्स्ट्रेशन के लिए था, ठीक है। तो ये आपका वीडियो हो गया। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे स्टेबलाइजेशन अभी ऑफ है एट के में, ऑब्वियसली आपको स्टेबलाइजेशन नहीं मिलेगा। स्टैंडर्ड पे अगर आप जाते हो तो आप ten eighty P thirty F P S पे स्टैंडर्ड स्टेबलाइजेशन यूज़ कर सकते हो। अगर आप टेन एटी पी सिक्सटी पे जाते हो तो भी ये आपका स्टेबलाइजेशन रहेगा।
फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक भी आप स्टेबलाइजेशन को यूज़ कर सकते हो। तो ये देखो स्टैंडर्ड स्टेबलाइजेशन अभी मैंने किया हुआ है, इसको अगर हम ऑफ करते हैं और वापस ऑन करते हैं तो फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक भी आप ये स्टेबलाइजेशन यूज़ कर सकते हो, which is a good thing कि आपको फोर के में भी वीडियो में स्टेबलाइजेशन मिल रहा है। और अगर हम अल्ट्रा स्टेबलाइजेशन कर देते हैं, अब यहाँ पे ten eighty P sixty F P S पे चला जाएगा। अब ये देखो मैं फोर के पे अगर गया तो अल्ट्रा हट गया। अगर आपको एकदम अल्ट्रा स्टेबलाइजेशन चाहिए तो आप maximum ten eighty P sixty F P S तक वो रिकॉर्ड कर सकते हो। उसके बाद अगर मैं यहाँ सेटिंग्स वाले ऑप्शन में जाऊँगा तो आपको वही grid lines, levels, shake reminder, ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। इवन माइक्रोफोन पे अगर आप जाओगे ना, ये चीज़ काफ़ी सही है। बहुत से लाइक फ़ोन्स में मैंने देखा इतना एडवांस ऑप्शन नहीं मिलता आपको। ये आई थिंक मैंने पहले या दूसरे फ़ोन में ऑप्शन देखा है कि आप माइक्रोफोन चेंज कर सकते हो। अगर आप ब्लूटूथ भी यूज़ कर रहे हो, फ़ोन है, पेरीफेरल है, आपने कुछ हेडफोन लगा रखे हैं, वायर्ड ईयरफोन या हेडफोन, आप यहाँ से मैनेज कर सकते हो कि कौन से माइक्रोफोन को आपको एक्टिवेट करके उससे ऑडियो लेना है। तो एक ये एडवांस ऑप्शन आपको मिल। देन नेक्स्ट अगर हम पोर्ट्रेट मोड पे चलते हैं, अब पोर्ट्रेट मोड में एक चीज़ मुझे अच्छी लगी, जैसे अब कई फ़ोन में क्या हो रहा है वन एक्स का ही ऑप्शन रहता है, टू एक्स थ्री एक्स का ऑप्शन ही नहीं देता है। तो इस फ़ोन में आपको वन एक्स का ऑप्शन तो रहेगा ही, साथ ही साथ आप इस तरीके से टू एक्स का भी ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। और अब अगर आपको पोर्ट्रेट मोड में फ़ोटो लेनी है, आपको टू एक्स का भी ऑप्शन मिलेगा, वन एक्स का भी मिलेगा। और एक और चीज़, अगर आप यहाँ देखोगे एफ टू पॉइंट ज़ीरो लिखा हुआ है, यहाँ अगर मैं क्लिक करता हूँ ना, तो आप बेसिकली क्या है, आप ब्लर इफेक्ट एडजस्ट कर सकते हो। एफ सिक्सटीन से लेकर ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव तक आपको ऑप्शन मिलता है। तो अगर आपको पोर्ट्रेट मोड में फ़ोटो लेनी है, मान लेते हैं मेरे को ये फ़ोन रखना है, ठीक है, इस तरीके से फ़ोन रखते हैं। अब अगर मैं इसको एफ सिक्सटीन कर दूंगा तो ये कम ब्लर लेगा, एकदम बढ़ा देंगे ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव तो ज़्यादा लेगा। एक काम करते हैं, मैं एक ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव पे फ़ोटो लेता हूँ और एक हम ले लेते हैं एफ फाइव पॉइंट सिक्स पे, ठीक है, ये दो फोटो ली। अब अगर प्रीव्यू करते हैं, ये फाइव पॉइंट सिक्स पे है और ये वाली एफ ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव है, तो ब्लर इफेक्ट आपको ऑब्वियसली एफ नंबर जितना आप कम रखोगे उतना ज़्यादा ब्लर इफेक्ट मिलेगा। टू एक्स का भी ऑप्शन है, आप टू एक्स पे भी जाके पोर्ट्रेट मोड में इस तरीके से फोटो ले सकते हो। तो मैं सजेस्ट करूँगा ये जो डॉट बना हुआ है ना एफ टू पॉइंट ज़ीरो, इस पर ही रख के आपको पोर्ट्रेट मोड में आइडियल ब्लर इफेक्ट के लिए फोटोज़ लेनी है। देन यहाँ पे कुछ आपको इफेक्ट्स मिल जाते हैं, नेचुरल प्रीसेट है, उसके बाद पैनिंग प्रीसेट है, विंटेज फिल्म का इफेक्ट है, फ्रेंच है, नॉटिकल, फ्लैश पोर्ट्रेट, पार्टी, तो ये सारे बेसिकली आपको एक तरीके से प्रीसेट मिल जाते हैं पोर्ट्रेट मोड में। सेटिंग्स में अगर मैं जाता हूँ तो वही सारे ऑप्शंस हैं, एस्पेक्ट रेशियोज, आपके पास यहाँ पे टाइमर है, आपको कितना रखना है, ग्रिड लाइन लेवल में हमेशा ऑन रखता हूँ। Then motion auto focus, H D portrait, H D portrait क्या करेगा, ये हाई रेजोल्यूशन में पोर्ट्रेट लेगा, ऑफ रखोगे तो नॉर्मल मेगापिक्सल काउंट में लेगा। तो ये आपका पोर्ट्रेट मोड हो गया। उसके बाद नाइट मोड है। अब नाइट मोड में आप अल्ट्रा वाइड में भी फोटो ले सकते हो इस तरीके से, वन एक्स में भी ले सकते हो, टू एक्स में भी आपको ऑप्शन मिलता है फोटो लेने का। अब नाइट मोड में भी आपको ये सारे फिल्टर मिल जाते हैं, ब्लैक एंड गोल्ड है, देन साइबर पंक है, ड्रीमी और एक, एक ग्लोई सा इफेक्ट दे देता है। देन ये ब्लैक एंड वाइट है, ब्लू आइज, ग्रीन ऑरेंज, तो काफ़ी सही सही फिल्टर्स हैं। आई थिंक जो आप एडिटिंग ऐप में यूज़ करते हो वही आपको यहाँ पे सारे स्टाइल मिल जाएंगे। उसके बाद बॉटम लेफ्ट में मुझे एक ही ऑप्शन मिल रहा है, पैनोरमा नाइट। तो आप नाइट मोड में भी पैनोरमा फोटोज़ ले सकते हो, वो ऑप्शन है। उसके बाद सेकेंड ऑप्शन है लॉन्ग एक्सपोजर का। अब लॉन्ग एक्सपोजर में आपको यहाँ कुछ प्रीसेट मिल जाते हैं, फ्लो ऑफ ट्रैफिक है, नाइट ग्रेफिटी है, वाटरफॉल, मिस्टीरियस मिस्ट, फायरवर्क्स। तो डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन आपको कैसा आउटपुट चाहिए, डे टाइम में भी आप लॉन्ग एक्सपोजर फोटो ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पे अगला है सुपर मून। अब ऑब्वियसली अभी मेरे पास यहाँ सीन में मून नहीं है, बट इस मोड को एनेबल करके अगर आप लो लाइट में मून का फोटो लेना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो, ठीक है। टॉकिंग अबाउट मून, एक चीज़ जो मैंने मिस कर दी थी, अगर मैं फोटो मोड में जाता हूँ टू एक्स में तो हम जा ही सकते हैं, बट मैक्सिमम अगर मैं इस तरीके से पिंच एंड जूम करता हूँ तो आप ट्वेंटी एक्स तक मैक्सिमम जा सकते हो और वापस वन एक्स पे इस तरीके से आप आ सकते हो। तो स्नैपशॉट में क्या है, बेसिकली अगर मैं एक फ़ोटो लेता हूँ और इस फोटो को अब हम प्रीव्यू करते हैं तो ऐसा अलग है क्या, मुझे भी एक्चुअली समझ आया नहीं स्नैपशॉट में अलग क्या है। आई थिंक वो लाइव मोड का ही एक ऑप्शन है जो ऑन एंड ऑफ आप कर सकते हो। अब हम मोर पे चलते हैं। अब मोर में यहाँ पे कुछ ऑप्शन मुझे दिख रहे हैं। अल्ट्रा एच डी डॉक्यूमेंट है, लॉन्ग एक्सपोजर हम कर चुके हैं एक्सप्लोर, पैनोरमा मोड है, टाइम लैप्स है। टाइम लैप्स देख लेते हैं। टाइम लैप्स में एक चीज़ अच्छी है, आप अल्ट्रा वाइड में भी ले सकते हो, वन एक्स में भी और इवन टू एक्स में। लेट्स सपोज हम वन एक्स में ले रहे हैं। अब प्रो ऑटो का एक बटन है, ये चीज़ मुझे अच्छी लगी। आप टाइम लैप्स लेते हुए प्रो मोड में टाइम लैप्स ले सकते हो और ये बहुत कम फोन्स में आपको ऑप्शन मिलता है। I think hardly any phone में ये फीचर रहता है कि आप टाइम लैप्स में प्रो मोड सेट कर सकते हो। इससे क्या होगा, जो सेटिंग्स आपने डाली है ना, वो अगर आप एक घंटे का भी टाइम लैप्स ले रहे हो, आपका एक्सपोजर ऊपर नीचे नहीं होगा, प्रो मोड में वो चीज़ मेंटेन करके रखेगा। अब अगर मैं बात करूँ रेजोल्यूशन की, आप फोर के में भी टाइम लैप्स ले सकते हो, बट वो अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन हट जाएगा। टेन एटी पी में आपको अल्ट्रा वाइड ऑप्शन मिल जाएगा, but still I think four K में वन एक्स में आपको टाइम लैप्स का ऑप्शन मिल रहा है, दैट इज़ गुड इनफ. उसके बाद यहाँ पे स्टेबलाइजेशन भी आप एनेबल डिसेबल कर सकते हो, ये भी फीचर सही है। सेटिंग में अगर हम जाते हैं तो यही आपको बेसिक ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो यहाँ से आप ऑटोमेटिक भी ले सकते हो और ये प्रीसेट्स आपको दिए हुए हैं। अगर आप यहाँ देखोगे, ये देखो इधर एक प्रीसेट है ऑटोमेटिक का, देन है ट्रैफिक, उसमें वो स्पीड देखो शूट इंटरवल 0.5 सेकंड कर दिया है, मूविंग क्राउड में एक सेकंड का, क्लाउड में दो सेकंड का, फिर इस तरीके से प्रीसेट दिए हुए हैं कि कितने कितने इंटरवल में ये टाइम लैप्स खींचेगा। तो डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन आपको किस सिचुएशन में टाइम लैप्स लेना है आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। तो मुझे लग रहा है टाइम लैप्स जो फीचर है वो काफ़ी सही और काफ़ी प्रोफेशनल तरीके से इन्होंने डिज़ाइन करा है ताकि आप बढ़िया से टाइम लैप्स ले सको। उसके बाद प्रो मोड देखते हैं, प्रो मोड में क्या क्या ऑप्शन है। ओके, स्टैंडर्ड है, इवन अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन आपको मिल जाता है, दिस इज़ फाइन.
तो उसके बाद आप ये प्लस माइनस पे जाओगे तो यहाँ से अपनी फ़ोटो को डार्क, प्लस में जाओगे तो ब्राइट कर सकते हो। बट अगर आपको ये नहीं करना, मैनुअली एडजस्ट करना है, तो आप अपने आईएसओ को मैनुअली माइनस फिफ्टी से लेकर मैक्सिमम थर्टी टू हंड्रेड तक लेके जा सकते हो। शटर स्पीड का भी आपके पास कंट्रोल है, स्लोएस्ट बत्तीस सेकंड है विच इज़ गुड, फास्टेस्ट आपका वन बाई टू थाउजेंड है। तो अभी इन दोनों को ऑटो पे डाल देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है वाइट बैलेंस। अब वाइट बैलेंस के आपको यहाँ पे देखो प्रीसेट दिए हुए हैं, जैसे जैसे आप क्लिक करोगे आपका जो वाइट बैलेंस है वो कूल एंड वार्म में चेंज होता रहेगा। इवन अगर मैं इस आइकन पे क्लिक करता हूँ तो मैनुअली ये देखो मैं टेम्परेचर एडजस्ट कर सकता हूँ, जितना कम केल्विन होगा उतना ब्लू टोन में जाएगा, जितना बढ़ा दूंगा उतना वार्म टोन में। और एक चीज़ मुझे ये भी सही लगी कि टिंट का भी इन्होंने ये स्लाइडर दिया है, तो मैं इसको ग्रीन से मेजेंटा के बीच में टिंट भी एडजस्ट कर सकता हूँ, जो काफ़ी सही फीचर है। अगेन बहुत फ़ोन्स में नहीं मिलता। ऑटो फोकस आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो, मैनुअली फोकस करना है, ऑटोमेटिकली करना है। देन आपके पास मीटरिंग मोड्स हैं, सेंटर वेटेड है, एवरेज मीटरिंग है, स्पॉट मीटरिंग है। मीटरिंग के बारे में अगर आपको डिटेल में जाना है, मेरे प्राइमरी जो पहला चैनल है Kunal Malhotra, उसमें जाके आप मीटरिंग मोड सर्च करके इसके बारे में और डिटेल में पढ़ सकते हो। लेफ्ट साइड में अगर हम आते हैं तो रॉ ऑन एंड ऑफ करने का ऑप्शन है, ये चीज़ सही है। आप रॉ में फ़ोटो भी ले सकते हो, जेपैग में भी ले सकते हो। एक और ऑप्शन होना चाहिए था रॉ प्लस जेपैग, जो काफ़ी फ़ोन्स में होता है बट इसमें मुझे नहीं दिखा। पिक्चर स्टाइल भी आप यहाँ चेंज कर सकते हो, विविड, टेक्सचर्ड या नेचुरल, वो ऑप्शन है। देन होराइजन करेक्शन एक, एक फीचर आपको मिलता है। अब होराइजन करेक्शन में क्या करेगा, अगर आप लेफ्ट राइट ऊपर नीचे थोड़ा पर्सपेक्टिव चेंज हो रहा है वो आप इससे थोड़ा एडजस्ट कर सकते हो। बाकी अगर मैं और मोर ऑप्शंस में जाता हूँ वही सारे बेसिक आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। बस दो एडवांस फीचर्स हैं जो मैं बताना चाहूँगा। ब्रैकेटिंग है, ब्रैकेटिंग एक थोड़ा सा एडवांस फीचर है। इसमें क्या होता है बेसिकली कि आप कैमरा को बता सकते हो कि कितने फोटोज लेने हैं, तीन, पाँच या सात। और ईवी इंटरवल क्या होता है, बेसिकली एक्सपोजर इंटरवल, कि पॉइंट थ्री स्टॉप्स, पॉइंट फाइव स्टॉप्स या वन स्टॉप्स। वन स्टॉप में क्या होगा मैं बता दूं, मान लेते हैं आप पांच फोटो लेते हो एक स्टॉप की, ठीक है, ये हमने ओके कर दिया। अब यहाँ पे आपका कैमरा ऐप क्या करेगा, ये देखो मैं फोटो क्लिक कर रहा हूँ, ये तीन फोटो लेगा, एक नॉर्मल एक्सपोजर, एक एक स्टॉप डार्क और एक एक स्टॉप ब्राइट, और उन तीन फोटो को लेके आप अपने हिसाब से एडिटिंग में फोटो को मर्ज करके एच डी आर फोटो बना सकते हो। नेक्स्ट फीचर जो यहाँ पे है इंटरवल शूटिंग। इंटरवल शूटिंग में क्या है, आप अगेन अगर मैनुअली मान लेते हैं आपको 500 फोटो लेनी है, ठीक है, दो दो सेकंड के या जितने भी सेकंड के इंटरवल में, वो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। तो नंबर ऑफ फोटोज़ और इंटरवल का ऑप्शन यहाँ पे एडजस्ट करने का आपको मिल जाता है। तो ये हो गया आपका प्रो मोड। उसके बाद 50 मेगापिक्सल का मोड है, जैसे आपको पता है प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है। तो नॉर्मली अगर आप फोटो लोगे तो वो आएगी साढ़े बारह मेगापिक्सल में। अगर आप 50 मेगापिक्सल में जाके लेते हो तो आपको एक्चुअल 50 मेगापिक्सल फोटो मिलेगी, अदरवाइज नॉर्मल फोटो मोड में 50 मेगापिक्सल फोटो नहीं आएगी।
स्लोमो है, स्लोमो देख लेते हैं क्या क्या ऑप्शंस हैं। टेन एटी पी में वन ट्वेंटी एफ पी एस है, टू फोर्टी एफ पी एस में भी आप टेन एटी पी कर सकते हो which is good. Seven twenty P में भी आपको वही ऑप्शन मिलता है, तो मैं सजेस्ट करूँगा टेन एटी पी पर ही रहो, टू फोर्टी एफ पी एस तक आप स्लोमो वीडियो शूट कर सकते हो। वन एक्स पे भी एंड इवन टू एक्स पे भी आप जा सकते हो। अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन नहीं है, सेवन ट्वेंटी पी पे भी नहीं है, वन ट्वेंटी एफ पी एस पे भी, तो स्लोमो में आप अल्ट्रा वाइड में यूज़ नहीं कर सकते, वन एक्स में ही आपके पास ऑप्शन है। और अगर आप मोर पे जाते हैं देन लास्ट सुपर मून है। अब सुपर मून में वो ये आप टेन एक्स तक जा सकते हो। ये मून एक्चुअली एस्ट्रोनॉट ने पकड़ा हुआ है मून, और मैक्सिमम थर्टी एक्स तक आप जा सकते हो। और सुपर मून में बेसिकली ये मून को डिटेक्ट करके मून की आपको फोटो दे देगा। तो मोस्टली यही था कैमरा ऐप में। आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगी। अगर आपने फ़ोन रिसेंटली लिया, आप लेने का प्लान कर रहे हो, आपको देखना था क्या क्या फीचर्स हैं, क्या सेटिंग्स हैं, तो अगर आपको लगता है ऐसी जो कैमरा सेटिंग वीडियोस हैं उसमें कुछ और इंप्रूवमेंट हो सकता है, मुझे कुछ और इंट्रोड्यूस करना चाहिए नया, कमेंट करके बता देना, या किसी और फ़ोन की अगर कैमरा सेटिंग चाहिए वो भी आप बता देना। So I see you in the next video, तब तक take care and keep clicking.